बिहार में एक जहरिली मक्षी ने कोहराम मचा दिया है। यह मक्षी काटती नहीं है, बलकि केवल शरीर पर बैठने भर से ही अपना जहर फैला देती है। इसके संपर्क में आने वाला वैक्ती बूरी तरह से गंभीर हो जाता है, उसके शरीर में खुजले वाले चकते होने लगती है। और कुछी देर में वह अंधेपन का शिकार हो जाता है। यह खतरनाक मखी बिहार के किशन गंज जिले में आ चुकी है और यह धीरे धीरे करके पुरे बिहार में फैलती जा रही है। अब नमस्कार मैनेहा चौधरी कैमरा पोसन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं जनता जंक्षन। पशिम बंगाल में नैरोबी मखी एसिट फ्लाई अपना आतंक फैलाने के बाद अब बिहार के किशन गंज जिले में भी फ्लाई एसिट मखी का हड़कम शुरू हो चुका है। पशिम बंगाल से सटे ठाकुर गंज में इस खतरनाक मखी को देखा गया है और साथी एक व्यक्ति इस मखी से संक्रमित भी हो चुका है। यह मखी काटती नहीं है बलके केवल आपके शरीर पर सटने भर से आपके पूरे शरीर पर खुजले वाले चकते होने लगेगी। और आखों में मसलन शुरू होने लगेगा मसलन के दौरान इसका एसी डापके आखों के संपर्क में आ जाए तो कुछ ही देर में आप अंधेपन के शिकार हो सकते हैं। जिसमें वैक्ति पर यह मक्ही अटैक करता है वो केवल कुछ ही पलों में अंधेपन का शिकार हो जाता है। यह मक्ही के बिहार में प्रवेश होने के बाद से जिले के स्वास्त विवस्था सतर्क हो चुकी है। हलांके डॉक्तरों के मताबिक इस मक्ही को लेकर जादा परिशान होने की जरुरत नहीं है। आप सावधानी बरते और इस मक्ही से संक्रमित होने पर इसका उप्चार भी संभव है। अगर कोई व्यक्ति इस मक्ही से संक्रमन का शिकार हो जाता है तो वह सदर अस्पताल आकर अपना इलाज करवा सकता है। आपको बता दें कि उत्तर बंगाल और सिक्किम के सभी इलाकों में नैरोबी मक्ही का प्रकोब फैल चुका है। इस Acid Fly मक्ही का प्रकोब इतनी तेजी से बढ़ रहा है कि सिल्ली गुडी में लगबग सैकडों लोग इस मक्ही के संक्रमित हो चुके हैं। इसके फैलने की रफ्तार काफी जादा है मौजूदा समय में। सिल्ली गुडी शहर के कई जगों पर ये मक्ही अपना शंक्रमन फैला चुकी है। चींटी के तरह दिखने वाली ये मक्ही काफी खतरनाख है। बताया जा रहा है कि ये मक्खी काठती नहीं है बलकि अगर मक्खी शरीर पर बैठे या चिपके तो उसे छूना नहीं चाहिए छूने पर या फिर इसे मसलने से इसमें मौजूद एसिड जो की काफी जहरीला होता है अगर वह आपके संपर्क में आ जाए तो आपके पूरे श एकती अंधेपन में भी चला जाता है चिकित्सकों की सला है कि शरीर पर इसके बैठने या चिपकने का अगर किसी को पता चलता है तो धीरे से सिर्फ फूक मारकर उड़ा दे या फिर ब्रश करके इस एसिड फ्लाई को वहां से हटा दे और उसके बाद अपने शरीर को साब कि ते रहे जनता जंक्षिन भैनिवाद